नमस्कार मित्रो मैं हूँ सोलंकी और आप देख रहें मेरे यूटूब चैनल सोलंकी कम्पीटर तो मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में ये गंटी के बटन को भी दबाए ताकि मेरे आने वाले लेटस्ट वीडियो के नोटिपिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना आज मैं वापीस याने एक मेरे जो सब्सक्राइबर है उसने मुझे एक रिक्वेस्ट की के सर विंडोस सेवन का याने सिंगल जो फाइल का आयो से फाइल जो बूटेबल करके आप बताईए क्योंकि कल के वीडियो में मैंने मल्टी बूट वाली जो फाइल बना के याने बताया था तो उसकी एक रिक्वार्मेंट थी के उसने बोला के सर मुझे याने सिंगल जैसे की रूपूस सॉप्क्वेर के मादियम से बूटेबल करके बताईए तो मैंने का चलो कोई बात ने आपको इसके इस टॉपिक पर मैं वीडियो वापिस बना दूँगा तो आज के टॉपिक याने यही है कि मैं विंडोस सेवन की फाइल को याने रूपूस के मादियम से बूटेबल करके आपको बताऊंगा तो सिर्फ आपके पास में रिक्वार्मेंट याने एक तो पैन ड आप आसानी से याने विंडोस सेवन की ISO फाइल को पैन ड्राइस से बूटेबल कर सकते हो तो वो कैसे करना है तो चलो मैं आपको वीडियो में फुल टूटोरियल के साथ में स्टेप बाई स्टेप बताऊंगा तो वीडियो को अंतर देखना वीडियो को इसकिपना करना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिना तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा वो भी मैं आपको बता दिता हूँ सबसे पहले याने आपको आना पड़ेगा support.microsoft.com ठीक है यह वेबसाइट है इस वेबसाइट पर आके आपको यहाँ पर चेक आउट करना है जो विंडोस 7 का जो यहाँ पर लिखा हुआ है support for windows 7 ended on january 14 2020 याने Microsoft ने 14 january 2020 को announce कर दिया था कि यानि इसका जो update था वो पूरा याने वहाँ से हटा दिया गिया था ठीक है तो अभी जो Microsoft की website पर जाके अगर आप download करना चाहूंगे तो आपको नहीं मिलेगा ठीक है तो इसके लिए आपके पास में एक तो अगर डीवीडी है ISO फाइल की तो बहुत बैटर है अगर आपके पास में नहीं है तो आप याने alternate याने website पर जाकर भी आप download कर सकते हैं तो चले मैं इस पर आपको बता ही देता हूं यहां पर अब इसको download करने के लिए क्या करना पड़ेगा इसको थोड़ा स्क्रॉल कर नीचा लेना है यहां पर पूरा आप यहां से जैसे कि मैं right click करके open new tab पर क्लिक करूंगा तो यहां पर already महां से support बन दे तो यहां पर देखे error 404 not found यह बता रहा है ठीक है याने we are sorry this download not longer available ठीक है क्योंकि यह setup अभी महां पर available नहीं है ठीक है वहां से हटा दिया गया है अब इसको थोड़ा सा और इस्क्रॉल करके नीचे लेना है अब यहां पर लिखा हुआ है windows version link link to microsoft download center अब यहां पर लिखा हुआ windows 7 32 bit x86 अगर download करना है तो यहां पर click करना है अगर windows 7 64 bit x64 और यहां पर download का section है यहां पर आपको 64 में लेना है तो 64 को आप download कर सकते हैं और मैं आपको यही कहना चाहूंगा कि आप windows 7 64 bit में ही download करें तो यहां पर download पर click करने के बाद में आपको यहां पर download हो जाएगा अभी तो वैसे मेरे यह download मेरे पास में already है चलो यहां पर जैसे आपको click करना है खलिक करेंगे तो यहां पर आपके साँने ऐसा इंटरफ्रेस ओपन होगा उसके बाद में यहां पर इसको डाउन याने करना उसके बाद में यहां पर language आप कौन सी language में लेना चाहते हैं जो भी language आपकी है वो ठीक है तो मैंने English यहां पर select किया हुआ है उसके बाद में यहां पर लिका हुआ है और इंटरेक्शन इसका पढ़ना है तो यहां से आपके installation इंटरेक्शन पढ़ सकते हो अगर system requirement system के लिए क्या क्या requirement है तो यहां पर आप चेक कर सकते हो details में भी देख सकते हो ठीक है जैसे details में देखेंगे तो यहां पर file की size सारी यहां पर बताएंगे ठीक है यहां पर देखिए वर्जन उसके बाद में 2710-2014 का आया फाइल ने विंडोज बन के भी ठीक है यहां पर file size ठीक है और system requirement है तो यहां पर system requirement भी आप यहां से check out कर सकते हैं यहां पर operating system windows 7 service pack बन ठीक है यह service pack बन है और installation interaction पढ़ना है तो यहां पर देखिए यहां पर अल्रेडी लिखा हुआ है तो इस्टार्ट डाउनलोड क्लिक टू क्लिक डाउनलोड बटन and then do one the following और select another language from change language and then click change उसके बाद में दूसरा option आएगा click run जब वो डाउनलोड क्लिक होता है तो उसको right click करके run करना है run to start the installation immediately ठीक है उसके बाद में क्लिक save उसके बाद में उसको save करना है to copy the download your computer for installation at the later time जब यह download complete होता है run करने के बाद में उस copy file को save करके आप अपने कई बेभी partition में रख सकते हो ठीक है उसके बाद में आपको क्या करना पड़ेगा वह भी में यह update version के लिए हैं जैसे कि अगर आपको update करना तो यहां पर अल्रेडी लिखा हुए system update रिडाइनेस टूल फोर विंडोस सेवान फोर एक सिक्स्टी फोर बैस्टर सिस्टम के भी 947821 अप्टूबर 2014 ठीक है तो यहां पर यह update है अब उसके बाद में आपको क्या करना है जैसे की अब यहां पर download पर click करेंगे तो जैसे की download पर click करेंगे तो यहां पर यह होगा page उसके बाद में यहां पर लिखा हुआ click here to download manually यहां पर आपको click करना है यहां पर click करेंगे तो भी download हो जाएगा और automatically भी हो जाएगा यहां पर देखिए यह automatically download हो रहा है ठीक है उसके बाद में यह download होता है तो रन करेंगे तो यह ISO file का setup बढ़ेगा ठीक है चलो मैं तो यहां से इसको post कर देता क्यूंकि मुझे इसकी जुरूत अभी है नहीं अब इसके बाद में आपको second number requirement होगी आपको system जो रूपूस की तो चलो मैं अपने my pc को open करता हूं उसके बाद में मैं download पर जाता हूं download पर जाने के बाद में यहां पर मैं रूपूस को search कर देता हूं यहां पर बहुत सारे मेरी file है इसलिए यहां पर रूपूस को क्योंकि कल मैंने win usb वाला बताया था आज रूपूस ठीक है तो यह रूपूस का है इसको मैं right click करूंगा उसके बाद मैं run as administer करूंगा ठीक है तो permission पूछा जाएगा उसको मैं yes करूंगा allow करना है allow करेंगे तो यहां पर ऐसा option याने उसका interface दिखेगा तो अब मेरे पास में यह pen dry है मैं आपको यहां पर दिखाई देता हूँ बता भी दे रहा हूँ यह pen dry है मेरे पास में यह bootable की हुई है चलो मैं इसको पहले format करूंगा तो आपको सरफ परतम इसको पहले format करना है यह भी विशेश दियान देना है मैं एक एक करके आपको बारी की से समझाओंगा ठीक है तो आप आसानी से अपने pen dry को bootable बना सकते हो अब यहां पर मैंने यहां पर मेरा बता दिया 16 GB का ठीक है अब यहां पर यहां पर कुछ नहीं करना है आपको पहले my pc पर जाना है ठीक है my pc पर जाने के बाद में आपकी pen drive पर right click करना है उसके बाद में उसको format पर आपको click करना है format पर click करने के बाद में quick format का option है ठीक है इस पर click करना और start आपको करना है start करने के बाद में ok करने के बाद में थोड़ा time लेगा उसके बाद में format complete आएगा तो उसको ok करना है मैं आपको बता देता हूँ यहां पर ok कि अब उसके बाद में इसको क्लोज करना है क्लोज करने के बाद में आपको एक विसेस बात बताना चाहरा हूं कि हमेशा मैं आपको निविदेंद करता हूं कि मेरे वीडियो को लाइक करें वीडियो को लाइक तक देखें बलकि याने कोई भी दो-तिन बंदों को याने मैंने थोड़ा कानपरमेंसन किया वो क्या करता है कि वीडियो पर कलिक करने के बाद में वीडियो को वापिस मासे क्लोज कर देते तो उससे मुझे बहुत दुख होता है क्योंकि मैं इतनी मैनत करता हूँ आपके लिए अच्छे-चे content ले के आता हूं तो आपका एक हक बनता है कि यानि उस वीडियो को लाइक करना वीडियो को गॉस करना वीडियो को अगर आप पूरा देखोंगे तो आपको यानि समझ में भी आएगा नहीं तो क्या करते कि आप आदा अदूरा देखते हो बाद में आपको कोई आप यानि इस्टॉलेसन करते हो यानि आप कई फसते हो तो बाद में हमें वीडियो के यानि comment box में comment करते हो कि सर मुझे ये problem है तो क्यूं आप ऐसा करते हो आप वीडियो को अंग तक देखिए आपको बारी के से यानि समझ में आएगा क्यों कि मैं हमेशा आपके लिए अच्छे से कमेंट लेके आता हूँ तो आप आपका एक हक बनता है मैं आपसे हाथ जोड़के निवीदन करता हूँ कि अगर मेरे वीडियो में कोई कमी पूर्ती है तो आप मुझे बताईए कॉमेंट में लिख किये तो मैं उस कमी को सुदार हूँ क्योंकि मैं हजारों यूटूबर में किसी का नाम ने लेता हूँ बल्कि कोई आदा आदूरा बताते हैं कोई पूरा बताते मैं किसी का भी कहता हूँ बलगी मैंने जब से यूटूब स्टार्ट किया था और यूटूब का मैंने experience लिया था उस दिन से लेके आज तक मैं यूटूब के यानि हर वीडियो को भलिपाती रूप से अच्छी तरह से यानि उसको बनाता हो और editing करता हो उसमें कोई कमी नहीं रखता हो बाद में उसको एक्सपोर्ट करता हो एक्सपोर्ट करने के बाद में अप्लोड करता हो टाइटल से लेके description तक आप चेकाउट कर सकते हो टेक्स से लेके और भी यानि बहुत सारे आप चेकाउट कर सकते हो यानि मेरे वीडियो में कोई कमी आपको नजर नहीं आएगी थमनेल भी आप चेक करता हूँ कि इस वीडियो पर मुझे हच्छ से ज्यादा लाइक याने आप दे देना ताकि मुझे बहुत खुशी होगी तो मैं अगले वीडियो में और भी अच्छा यानि लाज जबाफ कंटेंट लिके आऊंगा तो चलिए मैं टाइम वैस्ट ना करूंगा अब चलिए आपको disk और Iso image please सेलेक्ट यह आपको याँ पर ऐसे ही अधेड़ा देना डैक है अब अभाको याँ पर आना सेलेक्टrm को उप्स्पैंद इस पर आपको क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के एक बार देख लेता हूँ वो फाइल मेरी डिलेट तो नहीं हुई एक मिनिट इसमें भी नहीं है एक मिनिट मैं पूरी बता देता हूँ अब देखें यहाँ पर Windows 7 SP1 की मेरे पास मैं आई यह सो फाइल है ठीक है इसको मैं यहाँ पर कलिक करूँगा और open पर कलिक करूँगा open पर कलिक करने के बाद मैं थोड़ा सा मैं इसको highlighter को थोड़ा नीचे ले लेता हूँ एक बार ताकि आपको समझ में जल्दी आएगा ठीक है मैं इसको यहाँ से hide कर गए अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर अलड़ी मैंने फाइल एड़ कर लिए है यहाँ पर लिखा हुआ windows 7 sp1 iso ठीक है अब उसके बाद में आपको push नहीं करना यहाँ पर push नहीं करना image यहाँ पर standard windows installation का option है यहाँ पर यहाँ पर एक विसेश ध्यान देना है अगर अगर आपका partition GPT है तो GPT select करें अगर MBR का हैं तो MBR select करें ठीक है और ज्यादा तर तो अभी GPT में होते हैं अगर कोई कोई system होते है जो old version के वो MBR में आएंगे ठीक है तो आप एक बार अपने motherboard को check out कर सकते हैं कि आपका GPT है या MBR है ठीक है उसके बाद में जैसे मैं GPT पर click करूँगा यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना target system पर ठीक है उसके बाद में आपको आना सबसे नीचे ठीक है यहाँ पर आपको FAT 32 default रखना है ठीक है यहाँ पर NTFS का भी option है बलकि आपको यहाँ पर FAT 32 को ही रखना है ठीक है लिए आपको FAT 32 default भी रखना है ठीक है उसके बाद में आपको कुछ नहीं करना है ठीक है उसके बाद में यहाँ पर quick format का option है ठीक है तो quick format पर आपको check mark लगा रहा है ठीक है उसके बाद में आपको आना नीचे यहाँ पर start ठीक है पर आपको क्लिक करना है, इस्टार्ट पर क्लिक करने के बाद में आपके पास एक वर्निंग मेसिज आएगा, All Data on Device, No Label, जो Label का मेरा नाम है, जो मेरी पेंड रही का नाम सूला जीबी, Will Be, उसके बाद में Restored, Deleted, ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप अपने पेंड रही के डाटा को याने डिलेट करना चाहते हो, तो उसको Yes करें, अन्यता कैंसल करें, तो मैं डिलेट कर देता, ओके करता हूँ, ओके करने के बाद में यहाँ पर लिखा आएगा, डिलेटिंग, उसके बाद में यह थोड़ा Partition, यह डिलेटिंग होगा, Formatting, Formatting Complete होने के बाद में मैं आपको बताता हूँ, यह Formatting में थोड़ा टाइम लेगा, अब Formatting Complete हुआ, अभी है, देखिए, मेरे ISO फाइल कॉपी हो रही है, ठीक है, Copying, ISO फाइल, ठीक है, ISO फाइल कॉपी होने के बाद में, उसके बाद में आपको कुछ नहीं करना, Pen Dry को अपने सिस्टम में से रिमूव करना है, ठीक है, रिमूव करने के बाद में आप उसको कहीं पे भी किसी के भी PC को Format कर सकते हो, ठीक है, याने आपको इसमें कोई Problem नहीं आएगी, आप 100% अपने PC को Format कर पाऊंगे, यह जो जैसा मैंने आपको Method बताया, इस Method को अगर आप सेलेक्ट करोंगे, तो आपको कोई Problem नहीं आएगी, ठीक है, मैं जब यह Copying हो रही है, तब तक मैं बापीस आपको बता दे, तो यहाँ पर आपको Windows ISO यहाँ पर सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट करने के बाद में आपको GPT और MBR का विसेस ब्यान देना है, उसके नीचे आन करना है, ओके करेंगे, तो इमाँ पर थोड़ी फाइल फॉर्मेटिंग होगी, उसके बाद में कॉपिंग, ISO फाइल कॉपिंग स्टार्ट हो जाएगी, जब वो कम्प्लेट हो जाती है, यानि यह लाइन पूरी यहाँ पर आ जाएगी, उसके बाद में आप उसको Pen Drive को रिम देना, ताकि मेरे आने वाले लटेस्ट वीडियो को नोटिपिकेसन आपको टाइम तू टाइम मिलते रहे, अब यह कम्प्लेट होने के बाद में मैं आपको बताता हूँ, अब देखें, यह कॉपी हो रही है, थोड़ी सी बाकी है, और कल वाला वीडियो आप भी देख सकत हो, ठीक है, उसके बाद में अगर आपको कोई YouTube में जो unwanted, dirty comment अगर कोई भेजते हैं, गंदे comment, अगर उसको बंद करने हैं, तो उसके बारे में भी मैंने वीडियो यह बनाया हुआ है, आप देख सकते हो, ठीक है, और बहुत सारे याने आपको antivirus के relative, software के relative याने बहुत सार हूँ, यह थोड़ा सा ही बाकी राहे हैं, अभी complete हो जाएगा, और भी यहां पर bank of brother में अगर आपको ATM card में pin generation करना तो यह भी वीडियो आप देख सकते हो, ठीक है, अगर आप पर यह मित्रा यूज करते हो तो उसका भी आप वीडियो यहां से देख सकते हो, बहुत सारे वीडियो मेरे अंदर है, ठीक है, आप यहां से, बेफिकर यहां स देख सकते हो, मेरे जो भी वीडियो है, ठीक है, यह एक बार complete होने दो, मैं आपको पूरा बताऊंगा, और equitas bank में अगर आपको account खोलना है, तो भी यहां deposit, उसके बाद में fix deposit account है, बहुत सारा यहां पर वीडियो आपको मिल जाएंगे, banking relative भी बहुत सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे, देखिए, antivirus के relative है, अगर pen driver अपना photo कैसे लगाए, तो उसके बारे में भी मैंने ये वीडियो अलड़ी बनाया हुआ है, ठीक है, अपनी pen driver अपना photo कैसे लगाए, ठीक है, तो इसके बारे में भी वीडियो बनाया हुआ, तो आप यहां से वीडियो को दे कभी नहीं बताता हूँ, साहि मेरा वीडियो लंबा हो जाए, तो उससे मुझे कोई तकलीब नहीं है, क्योंकि जितने भी मेरे सब्सक्राइबर है, तो यानि उनको मैं step by step last तक बताता हूँ, और एकदम accurate बताता हूँ, तो वो बहुत खुस होते, आदा आदूरा बताँग कि मेरे वीडियो को last तक आप जुरूर देखिए, ठीक है, और मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे वीडियो को like, like भी करेंगे और last तक भी देखेंगे, ठीक है, और अगर आप नए यूटूबर हो, अगर आपको photo image, जैसे mp3, जो music, अगर आपको free में चाहिए, और वो भ आइटेगे हैं, ठीक है, वहाँ से वीडियो भी मिल सकते हैं, और photo भी आपको मिल जाएंगे, और music भी, ठीक है, अब देखिए, यह complete होना वाला है, थोड़ा सा बाकिराएं, ठीक है, यहाँ पर यह देखिए, complete हो गया, यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए, ready, याने इसक यह तैयार हो गई, अब यहाँ पर इसको close करना है, ठीक है, close करने के बाद में, आप उसको, याने pen drive को, आसानी से उसको, याने format कर सकते कोई भी system में, ठीक है, अब देखिए, यहाँ पर मेरा यह ISO बन गई है, यहाँ पर देखिए, पूरा, ठीक है, और pen drive bootable हो गई है, ठी system को, ठीक है, तो I hope आपको वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो को like कर देना, और मेरे चैनल पर पहली बार है ते मेरे चैनल को subscribe कर देना, और साथ में घंटी के बटन को भी दबा देना, ताकि मेरे आने वाले latest वीडियो को notification आपको time to time मिलते रहे, मिलते हैं अगले वीड के साथ में तब तक के लिए जैहिन जैवारा